यहां पर मैंने क्या कहा, एक्चुअली में हर बच्चे का कॉन्सेप्ट होता है सर Present Indefinite tense समझ में नहीं आता, आज आ जाएगा। क्यों? क्योंकि हर बच्चा जो Present Indefinite tense पढ़ता है वो पढ़ता है ताहे तीहे के माध्यम से। जिन वाक्यों के अंत में ताहे तीहे आता है वो होता Present Indefinite tense. गलत कॉन्सेप्ट, काट दो ये कॉन्सेप्ट। मेरे पास इन कॉन्सेप्ट का काम नहीं है, एडवांस पढ़ा दूंगा, दिमाग में डाल दूंगा भाई दो मिनट में। शर्त एक रहेगा, कॉपी पेन लेकर बैठो। वो क्यों? क्योंकि बिना कॉपी पेन के मेरी क्लास लेने का फायदा नहीं है, क्योंकि मैं पढ़ाता नहीं, कॉन्सेप्ट देता हूं, पढ़ाने का काम नहीं, सिखा दूंगा डायरेक्ट। शर्त क्या है, कॉपी पेन लेकर बैठिए। मैंने क्या कहा, आपका कॉन्सेप्ट क्या है Present Indefinite tense का। आज इस टेंस को दिमाग में डालकर छोड़ूंगा। एक्चुअल में हर बच्चे का कॉन्सेप्ट होता है सर Present Indefinite tense समझ में नहीं आता। यहां ध्यान दीजिए, एक एक चीज को लिख लेना, शॉर्ट वे में पढ़ना है, मुझे देखना नहीं है, कॉन्सेप्ट को छाप लेना, लिख लेना, बिना कॉपी पेन के मत बैठना। मैंने क्या कहा, यहां पर ध्यान दीजिए, ताहे तिहे से नहीं पढ़ाऊं, पढ़, पढ़ाना। क्या कहा बाबू, ताहे तिहे से नहीं पढ़ा रहा, कॉन्सेप्ट दूंगा, कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट क्या है जी, यहां पर आइए। मैंने क्या कहा, Present Indefinite tense में सबसे पहला काम क्या, V1 का, दूसरा काम क्या, v5 का। सर ये क्या है, इस टेंस में इन दो वर्ब के अलावा कोई तीसरे वर्ब का कोई काम ही नहीं है। इन दो वर्ब को समझ लीजिए, Present Indefinite tense खल्लास, समझ में आ गया, डाल दूंगा दिमाग में अभी। मैंने क्या कहा, V1 और v5। Sir ये V1 और v5 क्या है, यूज कैसे करें, कॉन्सेप्ट क्या है, यहां ध्यान दीजिए। मैंने क्या कहा, वर्ब का पहला फॉर्म, वर्ब का पांचवा फॉर्म, वर्ब का पहला फॉर्म, वर्ब का पांचवा फॉर्म। सर पहला फॉर्म तो देखा, पांचवा फॉर्म नहीं देखा, आज देखोगे मेरी क्लास में सब कुछ देखोगे। मैंने क्या कहा, यहां पर जो पहला फॉर्म है वो क्या है आपका, प्लूरल। क्या है जी, प्लूरल। इसका मतलब आई के साथ, यू के साथ, वी के साथ और दे के साथ, या फिर any two name. Any two name का मतलब है Ram and Sonia, Ram and Sonia, कोई भी दो नेम, इनके साथ क्या आएगा आपका, प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। क्यों सर? क्योंकि प्लूरल वर्ब तो प्लूरल सब्जेक्ट, यदि सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल ही चाहिए। और यहां पर आइए सर, v5 क्या है, बनता कैसे? क्योंकि v5 क्या है आपकी क्रिएशन वर्ब है। क्या है? क्रिएशन वर्ब। कैसे सर? V1 से ही क्रिएट की जाती है। क्रिएशन वर्ब कैसे होता है सर, ये समझाइए। v5 सबसे पहली चीज ये होता है सिंगुलर। क्या होता है भाई? सिंगुलर। अच्छा जी, सिंगुलर क्यों कहा? क्योंकि ये v5 verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ईएस लगाकर, एस या ईएस लगाकर बनाया जाता है, तभी कहते हैं इसको क्रिएशन वर्ब। पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट है। कैसे सर, कैसे बना दिया? जैसे कि मैंने गो के साथ ईएस कर दिया तो क्या हो गया बाबूजी, गोज हो गया। मैंने प्ले के साथ क्या कहा बाबू, प्ले के साथ प्लस मैंने एस कर दिया तो क्या हो गया, प्लेज हो गया। यहां पर ध्यान दीजिए, गो और प्ले क्या है, वर्ब का पहला फॉर्म है, और गोज और प्लेज क्या है, वर्ब का पांचवा फॉर्म है। तो पहले फॉर्म से क्या बनता है आपका, पांचवा फॉर्म। तो पांचवा फॉर्म क्या है आपका, सिंगुलर है। सर सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ ही आएगा, सिंगुलर का प्रयोग सिंगुलर के साथ, प्लूरल का प्रयोग प्लूरल के साथ। सिद्धांत याद है ना, सिद्धांत क्या है आपका, यदि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब, यदि सब्जेक्ट है प्लूरल, सब्जेक्ट है प्लूरल तो प्लूरल वर्ब। कहीं भटकने का जरूरत नहीं है। मैंने क्या कहा, इन दो वर्ब के अलावा कोई वर्ब इस टेंस में नहीं आता, सिर्फ इन, इन दो वर्ब को पढ़ो और Present Indefinite tense खलास हो जाएगा। मैंने क्या कहा, यहां पर आपको पता होना चाहिए यदि आपका ही है, सी है, या फिर इट है, या फिर एनी वन नेम है। एनी वन नेम का मतलब कोई भी एक नाम, कहने का मतलब सिंगुलर सब्जेक्ट है तो आपका क्या होगा, v5 आ जाएगा। क्या कहा बाबू, v5। v5 बनता कैसे, एस या ईएस लगाकर, किसके साथ, वर्ब का पहले फॉर्म के साथ। अब देखिए सर एग्जांपल, विद एग्जांपल पढ़ाऊंगा, घबराने का जरूरत नहीं है, मेरी क्लास में टेंशन फ्री होकर बैठो। मैंने क्या कहा, Present Indefinite tense में V1 आएगा, v5 आएगा। सर अब यूज कैसे होगा, ये चीज याद रखो, लिख लेना ये चीज। सिंगुलर होता है ऐसे बनता है, प्लूरल होता है ऐसे बनता है, और V1 क्या है आपकी रियल वर्ब है, क्या है, रियल वर्ब। तो रियल वर्ब से क्या बना आपका क्रिएशन, किसका हुआ, v5 का। कैसे हुआ, एस या ईएस लगाकर। यहां ध्यान दीजिए, मैंने क्या कहा सर, दूसरा कॉन्सेप्ट पढ़ा जाइए भाई, पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट दे रहा हूं, कॉपी पेन को निकाल लो, कहीं नहीं मिलेगा कॉन्सेप्ट। मैंने क्या कहा, यहां पर ध्यान दीजिए सर, आपकी V1, मैंने क्या, क्या कहा, V1 है, इधर कहा मैंने v5। सर एक्चुअली में इनका कॉन्सेप्ट क्या है, मैंने क्या कहा था, या आपका जो V1 है, V1 क्या है आपका प्लूरल है, क्या है, प्लूरल है। अच्छा जी, v5 क्या है आपका, सिंगुलर है, क्या है जी, सिंगुलर है। यहां ध्यान दीजिए, तो सर सिंगुलर का प्रयोग सिंगुलर के साथ, प्लूरल का प्रयोग प्लूरल के साथ। अभी टेंस होगा, अभी टेंस होगा, कैसे होगा, जैसे कि मैंने कहा आई, आई के साथ कहा मैंने गो, मैं जाता हूं, गो का मतलब जाना, मैं जाता हूं, समझ में आ रहा बात, क्या कहा, मैं जाता हूं। अच्छा जी, उसके बाद देखो, उसके बाद मैंने कहा I go to school, I go to school, मैं स्कूल जाता हूं। यहां ध्यान दो, अगर मैंने आई को ही कर दिया तो आपका गो का क्या हो जाएगा, एस या ई एस होगा। वो क्यों, क्योंकि v5 चाहिए ना, क्यों, सिंगुलर है सब्जेक्ट तो सिंगुलर चाहिए वर्ब। हमने यहां पर गो का क्या कर दिया, गोज कर दिया। गो कब था, जब आई था, प्लूरल था। अब यहां पर गोज कर दिया, क्यों, क्योंकि ही सिंगुलर है, तो he goes to school, he goes to school, ठीक है भाई। अब मैंने क्या कहा, यहां पर कहा मैंने यू, यू कहा, अगर मैंने कर दिया यहां पर वॉश क्लोथ्स, क्या कहा बाबूजी, you wash cloth, तुम कपड़े धोते हो, तुम कपड़े धोते हो। यहां पर वॉश क्या है आपका, वर्ब का पहला फॉर्म है, यू क्या है, प्लूरल, तो प्लूरल के साथ हुआ प्लूरल। यहां ध्यान दो, v5 क्या, सिंगुलर। सर सिंगुलर बनता कैसे, इसी वॉश के साथ ईएस लगा दो। क्या कहा बाबू, वॉश के साथ ईएस लगा दो, she washes clothes, she washes cloth. यहां ध्यान दो, मैंने क्या कहा, we make food, we make food. यहां पर क्या, क्या कहा, वी मेक फूड, हम खाना बनाते हैं, तो वी प्लूरल तो मेक प्लूरल। अगर मैंने यहां पर ले लिया राम, तो राम के साथ क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा मेक्स। क्या हो जाएगा, makes, makes food, makes food. Ram खाना बनाता है। सर यहां पर एस या ई एस क्यों लग रहा है, क्योंकि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हमें वर्ब भी सिंगुलर चाहिए। ये सारी फॉर्म क्या है आपकी v5 है जो कि है सिंगुलर। यहां पर ये सारी फॉर्म क्या है आपकी v1 है जो कि है प्लूरल। तो प्लूरल के साथ प्लूरल सब्जेक्ट और सिंगुलर के साथ सिंगुलर सब्जेक्ट, इसको कहते हैं Present Indefinite tense का सिंपल सेंटेंस। नेगेटिव नहीं पढ़ा रहा, सिंपल है। मैंने क्या कहा बाबू, तो v1 है प्लूरल, v5 है सिंगुलर, ऐसे यूज होता, ठीक है भाई। तो सिंगुलर के साथ सिंगुलर, प्लूरल के साथ प्लूरल। अब यहां देखो नेगेटिव कैसे बनता है सर। सर नेगेटिव का कॉन्सेप्ट क्या है, तो एक एक चीज को दिमाग में डाल लो भाई, पढ़ा नहीं रहा कॉन्सेप्ट है तो ताहती से नहीं पढ़ना, जिन वाक्यों के में ताहती आता है, इसका भी कॉन्सेप्ट दूंगा क्या होता है। यहां ध्यान दो, मैंने क्या कहा बाबू, आपका जो नेगेटिव है, क्या कहा, नेगेटिव है। नेगेटिव में क्या होता है आपका, एक आता है डू, एक आता है डज। क्या आता है, एक आता है आपका डज आता है। यहां ध्यान दीजिए, एक आ गया डू, एक आ गया डज, तो इसका मतलब डू क्या है आपका, प्लूरल। क्या है जी, प्लूरल। डज क्या है आपका, सिंगुलर। क्या है जी, सिंगुलर। इसका मतलब डज सिंगुलर है तो सिंगुलर के साथ डू, प्लूरल है तो प्लूरल के साथ। कैसे सर, जैसे कि मैंने यहां पर कहा आई you we दे, यदि एनी टू नेम हो या फिर प्लूरल हो तो यहां पर क्या आ जाएगा, प्लस आपका डू हो जाएगा। यदि यहां पर आपका ही आ जाए, सी आ जाए, यदि यहां पर आपका इट आ जाए, यदि यहां पर कोई भी एनी वन नेम आ जाए, यहां पर आ जाए कोई भी, जैसे मैंने कह, कह दिया रानी, तो इनके साथ क्या आएगा आपका, डज का यूज होगा। क्यों, क्योंकि डज है सर सिंगुलर तो सिंगुलर ही चाहिए सब्जेक्ट, डू है सर प्लूरल तो क्या चाहिए, प्लूरल चाहिए सब्जेक्ट। अब देखो सर स्ट्रक्चर क्या है, मैंने क्या कहा, subject plus helping verb, plus के नोट आ जाएगा, नोट के बाद आ जाएगा आपका V five, sorry V one, note के बाद क्या we one आ जाएगा, प्लस आ जाएगा अदर वर्ड। अदर वर्ड आपका कोई यहां पर ऑब्जेक्ट भी हो सकता है या फिर आपका कॉम्प्लीमेंट भी हो सकता है। पढ़ा रखा है मैंने, क्या कहा, अदर वर्ड आपका ऑब्जेक्ट भी हो सकता है या फिर कॉम्प्लीमेंट भी हो सकता है। जो आपका हेल्पिंग वर्ब है वो आपका डू भी हो सकता है और डज भी हो सकता है। सर do plural के साथ, डज सिंगुलर के साथ। अब देखो एग्जाम्पल, एग्जाम्पल को पढ़ने का प्रयास करते हैं। एक्चुअली में बात क्या है, यहां ध्यान दीजिए। मैंने क्या कहा, यदि मैंने आई लगा दिया तो जाहिर सी बात है आई प्लूरल तो क्या चाहिए, डू चाहिए। डू के साथ क्या चाहिए, नोट चाहिए। नोट के बाद मैंने क्या किया, वर्ब ले लिया मेक, मेक के साथ मैंने क्या किया, फूड कर दिया। इसका मतलब I do not make food, मैं खाना नहीं बनाता हूं, मैं खाना नहीं बनाता हूं। अगर सिंगुलर के लिए चाहिए तो मैंने कर दिया सी, तो सी के साथ क्या चाहिए, डज चाहिए, डज के साथ नोट लगेगा, नोट के बाद हमने कर दिया मेक, उसके बाद कर दिया फूड। इसका मतलब वह खाना नहीं बनाती है क्योंकि वह फीमेल है ना, सेंस क्या आपका, वह खाना नहीं बनाती है, वह के साथ आ गया डज। क्यों? डज सिंगुलर है तो सिंगुलर ही चाहिए सब्जेक्ट। ये तो सिद्धांत याद कर लो भाई, सिद्धांत क्या है, सिंगुलर के साथ सिंगुलर, प्लूरल के साथ प्लूरल। यदि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर वर्ब, यदि प्लूरल है सब्जेक्ट तो प्लूरल होगा वर्ब। यहां ध्यान दो, मैंने क्या कहा, अच्छा जी यहां पर ये हुआ एग्जाम्पल, उसके बाद यहां पर हम देखते हैं, मैंने क्या कहा, you you do, you do not, you do not do work, you do not do work. अच्छा जी, तुम काम नहीं करते हो। क्या कहा बाबू, तुम काम नहीं करते हो। सर दो बार डू आ गया, कैसे? क्योंकि ये डू बना आपका हेल्पिंग वर्ब और ये डू बना आपका मेन वर्ब, मुख्य क्रिया। ये सहायक क्रिया है, ये क्या मुख्य क्रिया। यहां पर मैंने क्या कहा, सिंगुलर से आइए जी, सिंगुलर के लिए कहा, कहा मैंने he does not do work. अच्छा जी सर, यहां पर डज क्यों आ रहा है, यहां पर डू आ रहा है, यहां पर डज क्यों है? क्योंकि यहां ही है ना, ही सिंगुलर है, यहां पर डू है क्योंकि यहां पर क्या है, प्लूरल है सब्जेक्ट। अच्छा जी, यहां पर डू क्या है आपका, मेन वर्ब है। समझ में आ रही बात? वह काम नहीं करता है, तुम काम नहीं करते हो। समझ में आ गया बात? तो यहां पर यह चीज आपको पता होनी चाहिए। सर इंटरोगेटिव सेंटेंस कैसे होगा? सर इंटरोगेटिव सेंटेंस में आपको करना क्या है, सिर्फ जो ये हेल्पिंग वर्ब है ना इसको आगे ले आइए, सब्जेक्ट को पीछे। कैसे सर? मैंने कह दिया हेल्पिंग वर्ब को आगे, सब्जेक्ट को पीछे, प्लस आपका we one हो जाएगा, प्लस हो जाएगा अदर वर्ड, प्लस हो जाएगा interrogation mark, the mark of interrogation. मैंने क्या कहा, हेल्पिंग वर्ब क्या है आपका जी, आपका हेल्पिंग वर्ब है डू और डज। क्या है जी, डू और डज। कैसे सर? अच्छा जी, अब इंटरोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन को आस्क किया जाएगा। कैसे सर? क्या तुम दिल्ली जाते हो, क्या तुम दिल्ली जाते हो? तो मैंने क्या कहा, do you go to Delhi, do you go to Delhi, क्या तुम दिल्ली जाते हो। अच्छा जी, do plural है तो सब्जेक्ट क्या है, प्लूरल है, तो दोनों हो गया सेम। अच्छा जी, मैंने क्या कहा यहां पर, कहा मैंने does, does, does she go to Delhi, does she go to Delhi, क्या वह दिल्ली जाती है। तो डज है सिंगुलर तो सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर। तो ये क्या है आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस। मैंने क्वेश्चन को आस्क किया, कैसे किया, do you go to Delhi, क्या तुम दिल्ली जाते हो, क्या वह दिल्ली जाती है। तो मैं क्वेश्चन को आस्क कर रहा हूं, इसलिए मैंने हेल्पिंग वर्ब को आगे लगा दिया, इसके बाद कर दिया सब्जेक्ट। कैसे सर? यहां पर डू पहले है, यू बाद में है, इसका मतलब इंटरोगेटिव सेंटेंस है, क्वेश्चन को आस्क किया जा रहा है। सर do क्यों लगा दिया? क्योंकि सब्जेक्ट है प्लूरल। डज क्यों लगा दिया? क्योंकि सब्जेक्ट है सिंगुलर। यही चीज याद रखो, यदि आपने यहां पर, यदि आपने यहां पर do सी कर दिया गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि do plural है, डज सिंग ये सी है क्या सिंगुलर, तो प्लूरल के साथ सिंगुलर नहीं आता। ये सिद्धांत को याद कर लो भाई, सिंगुलर के साथ सिंगुलर, प्लूरल के साथ प्लूरल। यहां ध्यान दो। उसके बाद मैंने क्या कहा, इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव का सेंस क्या सर? शॉर्ट में पढ़ा रहा हूं, पूरा लेंथ नहीं पढ़ा रहा, शॉर्ट में। मैंने क्या कहा, इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव का सेंस क्या सर? देखो जी, मैंने क्या कहा, इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव में क्या होगा, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब आएगा, उसके बाद आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद आएगा नोट, उसके बाद आएगा we one, उसके बाद आएगा अदर वर्ड, उसके बाद क्या आएगा इंटरोगेशन मार्क। मैंने क्या कहा, उसके बाद इसका एक और रूल है, दो रूल है, एक है हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद आ जाएगा आपका नोट, उसके बाद आ जाएगा आपका सब्जेक्ट, उसके बाद आ जाएगा v1, फिर आ जाएगा अदर वर्ड, फिर आ, आ जाएगा द मार्क ऑफ इंट्रोगेशन। अच्छा जी सर, हेल्पिंग वर्ब है, सब्जेक्ट है, लेकिन हेल्पिंग वर्ब के साथ नोट कैसे? एग्जांपल में देखो, एक मैंने कहा do, do you not play match, do you not play match, इसका मतलब क्या है? क्या तुम मैच नहीं खेलते हो, क्या तुम मैच नहीं खेलते हो। अच्छा जी, मैंने यहां पर कर दिया does, does Ram not play match, does Ram not play match, क्या राम मैच नहीं खेलता है। अच्छा जी, मैंने डू सब्जेक्ट कर दिया, डज सब्जेक्ट कर दिया, helping verb subject, helping verb subject. तो फिर सर ये क्या है, इससे बनाइए ना सर। जब आपका हेल्पिंग वर्ब के साथ नोट लग जाता है तो वो बन जाता है डू नॉट, शॉर्ट फॉर्म में बोले तो don't, does not short form में बोले तो डजंट। एग्जाम्पल देखो सर कैसे, मैंने क्या कहा, एग्जाम्पल देखने का प्रयास यहां पर करते हैं, ध्यान दो। मैंने क्या कहा यहां पर, इस दोनों सेंटेंस को इस रूल से बनाने का प्रयास करते हैं। जैसे कि मैंने क्या कहा, do हेल्पिंग वर्ब लिया मैंने डू, उसके बाद मैंने नोट लिया, क्या लिया, नोट लिया। तो इन दोनों का शॉर्ट फॉर्म क्या है, डोंट। क्या है जी, डोंट। डोंट के बाद क्या है आपका, सब्जेक्ट है डोंट यू, उसके बाद है गो, सॉरी प्ले, क्या है जी, play match. Sir Hindi sense same ही है, क्या तुम मैच नहीं खेलते हो, do you not play match, don't you play match, Hindi sense वही है। डज से आ जाओ अभी, यहां पर मैंने कहा डज, उसके बाद करा मैंने नोट, तो इन दोनों का शॉर्ट फॉर्म क्या है आपका, डजंट। क्या है, doesn't she play match, doesn't she play match, क्या वह मैच नहीं खेलती है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। V1 और v5, मैंने क्या कहा, जो डू है आपका वो क्या है, वर्ब का पहला फॉर्म है, जो डज है आपका वो क्या है, वर्ब का पांचवा फॉर्म है। तो नेगेटिव हो, सिंपल हो, इंट्रोगेटिव हो, सेंटेंस चाहे कोई भी हो, दो ही वर्ब यूज होगा, V1 और v5। V1 आपकी रियल है और v5 आपका क्रिएशन है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। Okay, thank you, take care.